हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Nokia C12 Pro Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए आप वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन में वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम आती है ना, तो सबसे पहले आपको ये चेक करना है कि आपके मोबाइल फ़ोन का जो इंटरनेट का रिचार्ज आप कराते हैं ना, वो कहीं आपका खत्म तो नहीं हो गया है। कई बार ऐसा होता है ना कि हमारे फ़ोन का इंटरनेट का रिचार्ज खत्म हो जाता है, जिसके कारण हमारे फ़ोन में वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम आती है। सबसे पहले आपको ये कन्फर्मेशन करना है और ये भी आपको चेक करना है कि कभी भी आप वीडियो कॉल करते हैं या रिसीव करते हैं तो आपके फ़ोन का इंटरनेट आपका चालू रहना चाहिए, ठीक है ना। ये आपको सबसे पहले कंफर्मेशन करनी है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको मैं कुछ और भी सॉल्यूशन बताता हूँ। देखिए दोस्तों, आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन का मोबाइल फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो हमारा अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियाँ आने लगती हैं। तो आपके मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर है वो आपका अपडेट है या नहीं, आपको चेक कैसे करना है। देखिए इसके लिए आपको ना सबसे पहले मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद अब आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। सेटिंग पेज में आपको जो है ना सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे सिस्टम अपडेट पे टैप करना है। अब यहाँ पर आपको इस वाले पेज में कोई भी अपडेट का बटन या डाउनलोड इंस्टॉल लिखा हुआ दिखाई देता है, उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन के ना नेटवर्क सेटिंग को एक बार रीसेट करना है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि हमारे फ़ोन की जो नेटवर्क सेटिंग होती है कभी कभार ये प्रॉपरली ठीक तरीके से काम नहीं करती है, जिसके कारण हमारे फ़ोन में वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम देखने को मिलती है। तो आपको अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको है ना मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन कर लीजिए। इसमें आपको जो है सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे ऊपर ये reset wifi mobile and Bluetooth पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको सबसे नीचे आपको ये रीसेट सेटिंग का ये ऑप्शन टैप करना है, ठीक है। इसके अगले पेज में दोबारा रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। आपको थोड़ी देर में नीचे यहाँ पे लिखा हुआ आ जाएगा, ये देखिए network setting have been reset. इस तरीके से आप जो है मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट कर देंगे तो इससे आपके फोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फोन को एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए आपको जो है ना मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है, ठीक है। आपकी स्क्रीन के सामने ना एक छोटा सा पेज ओपन होगा इस तरीके का। इसमें आपको रीस्टार्ट का ये ऑप्शन मिलता है, रीस्टार्ट पे आपको टैप करना है। इससे क्या होगा ना कि आपका मोबाइल फ़ोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आ जाती है तो वो प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाती है मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने से, ठीक है ना। अब दोस्तों यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने मोबाइल फ़ोन का एक कॉलिंग का ऐप रीसेट करना है, यानी कि इस कॉलिंग के ऐप का डेटा क्लियर करना है। कैसे, देखिए इस कॉलिंग के आपको उंगली से दबा के रखिए, एक छोटा सा पेज ओपन होगा। इसमें आपको ये सर्कल के अंदर जो आई बटन बना हुआ है इसे आपको टैप करना है। इसके अंदर आपको जो है ना नीचे की साइड ये ऑप्शन मिलता है स्टोरेज एंड कैच का, इसे टैप करना है। इसके अंदर दो ऑप्शन मिलते हैं, एक क्लियर स्टोरेज का, दूसरा क्लियर कैच का। आपको पहले क्लियर कैच पे टैप करना है, इसके बाद क्लियर स्टोरेज पे टैप करना है। आपका एक पेज आएगा छोटा सा, इसमें आपको डिलीट ऐप डेटा के नीचे आपको ओके पे टैप करना है। आपका ये यूजर डेटा और ये कैच, इन दोनों के सामने वाला डेटा आपका जीरो हो जाएगा। इस तरीके से आपको ये कॉलिंग का ऐप रीसेट करना है, जिससे आपके फोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। अब आपको सबसे आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फोन को रीसेट करना है। दोस्तों आपको फोन को रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस काम नहीं करते हैं, तब आपको रीसेट करना है, अदरवाइज नहीं करना है रीसेट, ठीक है ना। तो मोबाइल फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। इसमें आपको है ना सबसे नीचे सिस्टम पे टैप करना है। इसके अंदर आपको रीसेट ऑप्शन टैप करना है। इसके अंदर आपको सबसे नीचे erase all data factory reset पे टैप करना है। इससे आपका फोन रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की वीडियो कॉलिंग की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने फोन को रीसेट करना है, ठीक है। तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको जितने भी प्रोसेस बताए सारे आपको यूज करने हैं, तो इससे आपके फोन की वीडियो कॉलिंग की जो प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी।